हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आपके अपने यूट्यूब चैनल studycorner में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं रिचा, हमारी ये साइंस की क्लास रहेगी जिसमें हम साइंस को एक फास्ट रिवीजन के तौर पे देखेंगे UP TET EXAM के लिए। यूपी टेट जो अपर एग्जाम दे रहा होगा अर्थात 6 से 8th class वाला, वहाँ पर साइंस सिलेबस है और ये हमारा सारा NCERT based रहेगा क्योंकि हमारे एग्ज़ाम का लेवल NCERT की बुक पर ही आधारित होता है। तो दोस्तों, हम अपने इस आज हमारा साइंस पर यह पहला वीडियो रहेगा और इसके साथ साथ ही ये शॉर्ट नोट के तौर पे रहेगा। इसके साथ साथ ही कुछ टॉपिक्स पर हम अलग से वीडियो अपलोड कर देंगे, जैसे हमने फोटोसिंथेसिस पर एक वीडियो अपलोड कर दिया है। इस तरह से हमारा कुछ जैसे एंडोक्राइन ग्लैंड हो गया, ऐसे कुछ चीज़ें जहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन बनता है, परिसंचरण तंत्र, डाइजेस्टिव सिस्टम, वहाँ से उन सारे टॉपिक्स पे एक अलग अलग वीडियो बन जाएगा। फिलहाल अभी हम इस वीडियो में एक शॉर्ट नोट्स के तौर पे हर चीज़ को देखेंगे। वन लाइनर क्वेश्चन टाइप का ये रहेगा जो हमारे एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट रहेगा। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो में अंत तक बने रहा करिए और अगर वीडियो पसंद आया करे तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर जरूर किया करिए ताकि आपके साथ साथ उन्हें भी इन वीडियो का बेनिफिट मिल सके। हमारा आज का सबसे पहला पॉइंट रहेगा दोस्तों, ये साइंस पर आधारित रुधिर का अध्ययन क्या कहलाता है। दोस्तों, रुधिर का अध्ययन जो है हम जिस ब्रांच के अंतर्गत करते हैं वह हीमेटोलॉजी कहलाता है। तो रुधिर का अध्ययन हीमेटोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट पॉइंट है तंत्रिका तंत्र से संबंधित अध्ययन न्यूरोलॉजी कहलाता है। दोस्तों, ये सारे पॉइंट बेहद इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ हम वो सारी चीज़ें देखेंगे किस ब्रांच के अंतर्गत हम किस चीज़ का अध्ययन करते हैं। तो जैसे हमने देखा रुधिर का अध्ययन हमने हिमेटोलॉजी के अंतर्गत देखा, उसी तरह से तंत्रिका तंत्र का अध्ययन हम न्यूरोलॉजी के अंतर्गत करते हैं। अर्थात अगर आपको तंत्रिका तंत्र से संबंधित कोई दिक्कत है या कोई बीमारी है तो आप न्यूरोलॉजिस्ट के पास जाते हैं। तो उसी तरह से तंत्रिका तंत्र से संबंधित हम कोई अध्ययन करते हैं तो वह न्यूरोलॉजी के अंतर्गत होता है। नेक्स्ट पॉइंट है स्तनधारी जंतुओं का अध्ययन मैमोलॉजी के अंतर्गत होता है। बेहद इंपॉर्टेंट है ये, स्तनधारियों जंतु जो होते हैं यह मैमोलॉजी के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है चींटियों का अध्ययन मिर्मेकोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट विषाणुओं का अध्ययन वायरोलॉजी कहलाता है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहा आपके लिए। जीवाणुओं का अध्ययन दोस्तों बैक्टीरियोलॉजी कहलाता है, ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही इंपॉर्टेंट रहेगा। दोस्तों, अरस्तु को जीव विज्ञान एवं जंतु विज्ञान का जनक माना जाता है। तो हमारे साइंस की शुरुआत ही इस पॉइंट से होती है कि अरस्तु साहब को जीव विज्ञान का एवं जंतु विज्ञान दोनों का ही जनक कहा जाता है। Father of biology and zoology की बात की जाए दोस्तों तो वह अरस्तु हैं। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है ग्रेगर जॉन मेंडल पर आधारित। दोस्तों, ग्रेगर जॉन मेंडल को आधुनिक अनुवांशिकी का जनक माना जाता है। अर्थात फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स की बात की जाए तो यह ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है, फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स।
नेक्स्ट पॉइंट है, हिपोक्रेट्स को चिकित्सा विज्ञान का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ मेडिकल साइंस अर्थात तो father of medical science Hippocrates को कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, मनुष्य की जीभ के पिछले भाग तक कड़वाहट की संवेदना सीमित रहती है। हम चार तरह का स्वाद अनुभव करते हैं दोस्तों, कड़वा, खट्टा, मीठा, तीखा। तो जो ये कड़वाहट है या पिछले भाग वाले जो हमारे जीभ का पिछला भाग होता है वहाँ से हमें कड़वाहट का अनुभव होता है किसी भी चीज़ के। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रोटीन 14 वर्ष की आयु तक के बच्चों के विकास के लिए अत्यंत आवश्यक होता है। तो प्रोटीन जो है 14 वर्ष की आयु, इस उम्र में बच्चे का डेवलप या विकास कह लीजिए बहुत तीव्र गति से होता है। तो शरीर को की वृद्धि के लिए प्रोटीन बेहद ही सहायक होता है। तो इसलिए कहा जाता है कि 14 वर्ष की आयु तक के बच्चों के विकास के लिए प्रोटीन अत्यंत आवश्यक है। नेक्स्ट पॉइंट है, एक वयस्क मानव में सामान्यतः 12 चवर्णक दांत होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, टायलिन एंजाइम का स्रोत लार ग्रंथि है। तो टायलिन जो एंजाइम होता है यह कहाँ से स्रावित होता है दोस्तों? यह लार ग्लैंड से, लार ग्रंथि से स्रावित होता है। नेक्स्ट पॉइंट, विटामिन B6 की बात की गई है। विटामिन B6 की कमी से मानव में अरक्तता रोग हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, मानव शरीर में वसा वसा ऊतक में जमा होती है। बेहद ही इंपॉर्टेंट रहा ये, जो फैट होता है या वसा कह लीजिए, यह कहाँ पर जमा होता है? फैटी ऊतक के अंतर्गत जमा होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, पेप्सिन एंजाइम प्रोटीन को पेप्टोन में बदल देता है। नेक्स्ट पॉइंट है, पीलिया यकृत संक्रमण के कारण होता है। तो पीलिया किस वजह से होता है, यहाँ ये चीज़ आपको बताई गई है। नेक्स्ट है, विटामिन डी हमारे शरीर में सबसे अधिक तीव्रता से बनता है। तो आपको पता होगा दोस्तों, विटामिन डी का निर्माण सूर्य से होता है, सूर्य के प्रकाश से होता है। नेक्स्ट है, दूध में विटामिन सी नहीं पाया जाता है। दोस्तों कहा जाता है कि दूध एक संपूर्ण आहार के अंतर्गत आता है, उसमें अर्थात सारी चीज़ें पाई जाती हैं, लेकिन उसमें विटामिन सी नहीं पाया जाता है। तो ये ध्यान रखने वाली चीज़ है। नेक्स्ट पॉइंट है, किसी एथलीट को ताक्षणिक ऊर्जा के लिए कार्बोहाइड्रेट दिया जाता है। दोस्तों कार्बोहाइड्रेट से क्या होता है कि तुरंत से एनर्जी मिलती है शरीर को। तो जो एथलीट्स होते हैं अगर उन्हें तुरंत से ऊर्जा की ज़रूरत है तो उन्हें कार्बोहाइड्रेट का सेवन कराया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, छिली हुई सब्जियों को धोने से विटामिन बी एवं सी निकल जाता है। तो सब्जियों को इसीलिए कहा जाता है कि उसको काटने और छीलने से पहले धो लीजिए, वरना उसका विटामिन निकल जाता है, उसमें जो बी और सी विटामिन होता है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, प्लीहा के बारे में बताया गया है कि प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। बेहद ही इंपॉर्टेंट है, आरबीसी का कब्रिस्तान की संज्ञा स्प्लीन को दिया गया है।
नेक्स्ट पॉइंट है, बच्चों के अंगों की अस्थियां विटामिन डी की कमी से कमज़ोर हो जाती हैं। दोस्तों अब आपको बताना होगा कि विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है बच्चों में। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, हिस्टिडीन अमीनो अम्ल मानव पोषण के लिए अर्ध अनिवार्य माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, मुख से निकली लार स्टार्च का पाचन करती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सीधे सीधे ऐसे ही क्वेश्चन पूछ लेता है कि लार किस चीज़ का पाचन करती है दोस्तों, तो लार हमारे मुख में जो होती है यह स्टार्च का पाचन करती है। नेक्स्ट पॉइंट है, ग्लूकोज शर्करा तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है। तो ग्लूकोज हमें तुरंत से एनर्जी प्रदान करती है, जैसे कार्बोहाइड्रेट। नेक्स्ट पॉइंट है, हमारे शरीर में यकृत जो है यह सबसे बड़ी ग्लैंड होती है। तो लार्जेस्ट ग्लैंड आपको रट लेना है, लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सी होती है? यकृत हमारे शरीर की सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, इंसुलिन पाचक एंजाइम नहीं होता है। नेक्स्ट है, पाचन क्रिया में प्रोटीन अमीनो अम्ल में बदल जाता है। तो दोस्तों जब हमारे डाइजेशन की प्रोसेस होती है तो उसमें प्रोटीन क्या होता है, वह डाइजेशन के वक्त अमीनो अम्ल में बदल जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, आहार में लवण का मुख्य उपयोग भोजन को स्वादिष्ट बनाना है। जो हमारे भोजन में लवण होते हैं, मिनरल्स होते हैं, वो भोजन को स्वादिष्ट बनाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग रिकेट्स में शरीर की अस्थियां प्रभावित होती हैं। तो ऊपर आपसे यही क्वेश्चन पूछा था, नीचे आपको उसका जवाब भी मिल गया है कि विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है। तो दोस्तों विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग होता है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। रतौंधी विटामिन ए की कमी से होता है। बेहद ही इंपॉर्टेंट है। विटामिन ए की कमी से होने वाले रोग की बात की जाए तो वह विटामिन होता है। अब आपको कमेंट के माध्यम से बताना होगा कि विटामिन ए हमें किन पदार्थों से प्राप्त होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, मक्खन तेल में परिक्षिप्त पानी होता है। आगे बढ़ते हैं और आगे देख लेते हैं, खट्टे स्वाद की कोशिकाएं जिह्वा के पार्श्व भाग में होती हैं। तो हमें खट्टे स्वाद का जो अनुभव होता है वो हमारे जीभ के पिछले भाग में से होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, शहद में कार्बोहाइड्रेट होता है सर्वाधिक मात्रा में। कार्बोहाइड्रेट के अलावा हमारे आहार में ऊर्जा का एक प्रमुख स्रोत फैट होता है। तो हमारे आहार के जो कुछ प्रमुख स्रोत हैं उसमें कार्बोहाइड्रेट सर्वाधिक होता है और उसके बाद जो ऊर्जा हमें सर्वाधिक मात्रा में मिलती है वह फैट से मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। ऊपर हमने देखा विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता था दोस्तों, यहाँ हमने देखा विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है।
विटामिन B12 का एक घटक कोबाल्ट धातु होता है। तो कोबाल्ट से हमें विटामिन 12 या B12 प्राप्त होता है। आगे और भी चीज़ें हैं इस स्लाइड के अंतर्गत, वो भी देख लेते हैं। उसके बाद हम उत्सर्जन तंत्र को नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। <clears throat> यहाँ है दोस्तों, प्राणियों के अंगों के कार्यों एवं क्रियाओं का अध्ययन शरीर क्रिया विज्ञान कहलाता है। बेहद इंपॉर्टेंट है। फिजियोलॉजी किसे कहते